हेलो दोस्तों, नमस्कार। हमारे चैनल स्टडी एंड एग्रीकल्चर में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, हम आज पढ़ेंगे परीक्षा दृष्टि, जो सभी परीक्षाओं के लिए इम्पोर्टेंट है। चलो देखते हैं, भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना किस चार्टर्ड एक्ट के तहत किया गया? सोलह सौ ईस्वी के तहत। सोलह सौ ईस्वी के चार्टर एक्ट के तहत किया गया। महारानी एलिजाबेथ ने ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना किस की अध्यक्षता में पूर्वी देशों में व्यापार करने की आज्ञा प्रदान किया था? लॉर्ड मेयर की अध्यक्षता में। ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में अपना कार्य कहाँ से प्रारंभ किया? सूरत से प्रारंभ किया। आंग्ल भारतीय विधि संहिताओं के निर्माण एवं विकास की नींव कहाँ से प्रारंभ होती है? सोलह सौ ईस्वी के चार्टर से प्रारंभ होती है। इंग्लैंड स्थित कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का विधि निर्माण का अधिकार किस राजलेख द्वारा गवर्नर तथा उसकी परिषद के सदस्यों में विहित किया गया? सन सत्ता सत्रह सौ छब्बीस के राजलेख चार्टर के द्वारा विहित किया गया। किस अधिनियम द्वारा कंपनी में गवर्नर जनरल का पद सृजित किया गया? सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट के तहत गवर्नर जनरल का पद सृजित किया गया। Warren governor general Warren Hastings के चार सदस्यीय परिषद में पार्षद कौन कौन से थे? फिलिप फ्रांसिस, क्लेवरिंग, मानसन एवं वार्नेल थे। गवर्नर जनरल था उसकी परिषद के किसके प्रति उत्तरदायी थी? इंग्लैंड के स्थित निदेशक बोर्ड के प्रति, डायरेक्टर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के प्रति उत्तरदायी थी। ईस्ट इंडिया कंपनी की प्रबंधन शक्ति किसमें निहित थी? गवर्नर जनरल एवं उसकी परिषद में निहित थी। कोलकाता में उच्चतम न्यायालय की स्थापना किस अधिनियम द्वारा किया गया? किया गया था सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट के तहत कोलकाता में उच्चतम न्यायालय की स्थापना किया गया था। उच्चतम न्यायालय में कितने न्यायाधीश सदस्य थे तथा मुख्य न्यायाधीश कौन था? चार सदस्य थे। मुख्य न्यायाधीश सर एलिजा एम्पे थे। किस अधिनियम द्वारा भारत में गवर्नर जनरल और उसकी काउंसिल को नियम तथा अध्यादेश जारी करने की शक्तियाँ प्रदान की गई? रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर के तहत। ईस्ट इंडिया कंपनी के भारत व्यापार के एकाधिकार को किसने समाप्त किया? रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर के तहत।
बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? वारेन हेस्टिंग्स था। वो रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर के तहत कोलकाता में उच्चतम न्यायालय की स्थापना कब की गई? सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में की गई। ईस्ट इंडिया कंपनी पर संसदीय नियंत्रण का प्रथम प्रयास किस अधिनियम द्वारा किया गया? रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर के द्वारा किया गया। सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी को एंग्लो इंडियन इतिहास का युग प्रवर्तक काल किसने कहा था? इल्बर्ट बिल ने कहा था। किस एक्ट के द्वारा सर्वोच्च न्यायालय की अधिकारिता में गवर्नर जनरल इन काउंसिल को मुक्त कर दिया गया? सन सत्रह सौ इक्यासी के सेटलमेंट एक्ट के द्वारा काउंसिल को मुक्त कर दिया गया। सर्वोच्च न्यायालय की राजस्व अधिकारिता को किस एक्ट द्वारा समाप्त किया गया? सत्रह सौ इक्यासी के सेटलमेंट एक्ट द्वारा। सर्वप्रथम किस गवर्नर जनरल को तथा उसकी तथा किस अधिनियम द्वारा गवर्नर जनरल तथा मुख्य सेनापति दोनों की शक्तियाँ प्रदान की गईं? लॉर्ड कार्नवाल कॉर्नवालिस को सत्रह सौ छियासी के अधिनियम द्वारा शक्तियाँ प्रदान की गई। किस अधिनियम द्वारा कंपनी के व्यापारिक एवं राजनैतिक कार्यों को एक दूसरे से पृथक कर दिया गया? पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी द्वारा। कंपनी के कर्मचारियों पर उपहार लेने पर प्रतिबंध कब लगा दिया गया? सत्रह सौ चौरासी में पिट्स इंडिया एक्ट के तहत कंपनी के कर्मचारियों पर उपहार लेने पर प्रतिबंध प्रतिबंध लगा दिया गया। कंपनी के मामलों में ब्रिटिश सरकार का पहली बार कब नियंत्रण स्थापित हुआ? सत्रह सौ चौरासी में पिट्स इंडिया एक्ट के द्वारा। पिट्स इंडिया एक्ट के तहत निर्मित बोर्ड ऑफ कंट्रोल का अध्यक्ष कौन होता था? ब्रिटिश मंत्रिमंडल का एक सदस्य। किस एक्ट द्वारा गवर्नर जनरल को अपनी परिषद में निर्णयों को अस्वीकृत करने की शक्ति पुनः दे दी गई और इसे आगे आने वाले गवर्नरों के लिए भी विस्तृत किया गया? चार्टर एक्ट सत्रह सौ तिरानवे द्वारा। नियंत्रण मंडल के सदस्यों को भारतीय राजस्व से वेतन देने का प्रावधान किस अधिनियम के तहत किया गया? सत्रह सौ तिरानवे का राजलेख के तहत किया गया। ईसाई मिशनरियों को भारत में धर्म प्रचार की अनुमति कौन सा राजलेख प्रदान करता है? 1813 का राजलेख प्रदान करता है। 1813 ईस्वी के चार्टर द्वारा भारतीयों की शिक्षा पर व्यय के लिए कितनी राशि नियत की गई थी? एक लाख रुपये। भारत में आकर बसने तथा व्यापार करने के लिए आने वाले अंग्रेजों को लाइसेंस लेना किस चार्टर द्वारा अनिवार्य कर दिया गया? 1813 के चार्टर अधिनियम द्वारा।
अनिवार्य कर दिया गया। किस अधिनियम द्वारा गवर्नर जनरल के सदस्यों की संख्या चार से तीन कर दी गई, जिसमें से एक प्रांत का मुख्य सेनापति होना अनिवार्य था? सत्रह सौ चौरासी के पिट्स इंडिया एक्ट द्वारा। मुख्य सेनापति का गवर्नर जनरल की परिषद का स्वतः ही सदस्य होने का अधिकार कब समाप्त हो गया? सत्रह सौ तिरानवे के चार्टर अधिनियम द्वारा। ईस्ट इंडिया कंपनी के व्यापारिक अधिकार को किस अधिनियम द्वारा समाप्त कर दिया गया? 1833 के राजलेख द्वारा। भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? लॉर्ड विलियम बेंटिंक था। किस अधिनियम द्वारा गवर्नर जनरल की परिषद में विधि सदस्य की नियुक्ति का प्रावधान किया गया? 1833 के राजलेख द्वारा। अंग्रेज़ों को किस अधिनियम के तहत बिना लाइसेंस भारत में आने जाने बचने तथा व्यापार करने की स्वतंत्रता प्रदान की गई? 1833 के अधिनियम के तहत। सर्वप्रथम भारत में शासन के केंद्रीयकरण का प्रयास किस अधिनियम में दिखाई देता है? 1833 के राजलेख में। दास प्रथा को गैर कानूनी किस अधिनियम द्वारा घोषित किया गया? 1833 के चार्टर अधिनियम द्वारा 1843 में इस पर रोक लगा दी गई। दोस्तों, आज के लिए इतना ही है। अगर ये वीडियो पसंद आया है, चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक और शेयर करिए। बहुत बहुत धन्यवाद।